Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपका अगला क्वेश्चन, ठीक है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर बॉटनी की शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, ठीक है। ये आपका पोर्शन है बॉटनी का, जिसमें हमने लॉन्ग आंसर पढ़ लिए हैं फर्स्ट यूनिट के आपके। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, ठीक है, जिसमें हमने केवल पहला क्वेश्चन अभी तक डिस्कस किया। आज हम बात करेंगे सेकंड क्वेश्चन की, ठीक है। पहला क्वेश्चन हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया, आज हम बात करेंगे आपके सेकंड क्वेश्चन की, जो कि आपसे पूछ रहा है, कह रहा है निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्या करना है? Write short note on the following, ठीक है। निम्न पर आपको क्या लिखना है, एक नोट लिखना है या टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। तो क्या क्या पूछ रहा है, एपोगैमी, ठीक है। क्या एपोगैमी पर आपको थोड़ा सा लिखना है, बताना है कि जो एपोगैमी है क्या होता है। दूसरा कह रहा है एपोस्पोरी, क्या है एपोस्पोरी, ठीक है, इसके बारे में भी आपको थोड़ा लिखना है। एंड थर्ड कह रहा है लिग्यूल, क्या लिग्यूल। तो ये जो है तीन आपको यहाँ पर दे रखे हैं, एपोगैमी, एपोस्पोरी एंड लिग्यूल। इन तीनों के बारे में आपको थोड़ा थोड़ा लिखना है। तो इस वीडियो में हम केवल बात करेंगे आपकी, इस वीडियो में हम केवल जानेंगे एपोगैमी क्या होता है, ठीक है। क्या एपोगैमी क्या होता है, केवल हम इसमें यही पढ़ेंगे। उसके अगले वीडियो में हम बात करेंगे एपोस्पोरी एंड लिग्यूल, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपका जो एपोगैमी है वो क्या होता है, ठीक है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, जिससे कि आपको सभी प्रकार इसी तरह के वीडियो जो है आपको मिलते रहे, ठीक है, जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे आपकी पढ़ाई में। कह रहा है यदि गैमीटोफाइट से बिना जननांगों की सहायता के ही स्पोरोफाइट विकसित हो जाए, क्या हो जाए, गैमीटोफाइट से, यानी कि गैमीटोफाइट आपका किसमें बदल जाए भाई, गैमीटोफाइट आपका किसमें बदल जाए, गैमीटोफाइट, गैमीटोफाइट आपका किसमें बदल जाए, स्पोरोफाइट में, स्पोरोफाइट में, किसके बिना, बिना जननांगों की सहायता से, ठीक है, किसके बिना, यहाँ पर जननांगों की कोई सहायता नहीं हो, ठीक है, फिर भी गैमीटोफाइट आपका स्पोरोफाइट में जो है विकसित हो गया या बदल गया, तो इस घटना को एपोगैमी कहा जाता है। बस आपको इतना ही याद रखना है, ठीक है। इसी घटना को क्या कहते हैं, एपोगैमी कहते हैं। कौन सी घटना, गैमीटोफाइट से बिना जननांगों की सहायता से क्या हो जाता है, अभी स्पोरोफाइट विकसित हो जाता है। यही घटना आपकी क्या कहलाती है, एपोगैमी के नाम से जानी जाती है। कह रहा है इस प्रकार विकसित हुए स्पोरोफाइट में गुणसूत्रों की संख्या संख्या सदैव गैमीटोफाइट के समान ही होती है। जो गुणसूत्रों की संख्या आपकी गैमीटोफाइट में थी, कहाँ थी, गैमीटोफाइट में थी, वही आपकी कहाँ रहेगी, स्पोरोफाइट में भी रहेगी, ठीक है। ध्यान देने वाली बात है। कह रहा है एपोगैमी का सबसे पहला फार्लो ने कब, इनका अध्ययन कब किया था? Apogamy का सर्वप्रथम फार्लो ने 1874 यानी कि 1874 में अध्ययन किया था, ठीक है। किसने किया था? फार्लो ने। कब? 1874 में सबसे पहले अध्ययन किया था Apogamy का। Apogamy को बहुत से टेरिडोफाइट में स्टडी किया जा चुका है, इसका अध्ययन आपका टेरिडोफाइट में भी किया जा चुका है, जैसे आपका एडिएटम, ठीक है, एडिएटम, एसमुंडा एक्सेट्रा, इस तरह के आपके टेरिडोफाइट हैं जिनमें Apogamy को पढ़ा जा चुका है। किसको पढ़ा जा चुका है? Apogamy, ठीक है, पढ़ा जा चुका है। कह रहा है Apogamy उत्पन्न होने के कारण निम्न है। अभी कुछ ऐसे फैक्टर हैं, ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से जो है आपकी Apogamy जो है उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। यानी कि गैमेटोफाइट सीधे स्पोरोफाइट में कन्वर्ट हो जाता है, बदल जाता है, विकसित हो जाता है। फर्स्ट क्या है? सक्रिय जननांग विकसित ना हो। अगर सक्रिय जननांग, जननांग ऐसे नहीं है जो क्रिएटिव हो या एक्टिव हो, तब भी क्या हो जाएगा, यानी कि इनकी सहायता ही नहीं होगी, इनकी सहायता के बिना गैमेटोफाइट आपका स्पोरोफाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो पहला आपका फैक्टर ये हो जाएगा कि जननांग जो है सक्रिय ना होना। दूसरा कह रहा है समय पर निषेचन ना हो। क्या हो? अगर समय पर निषेचन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, तब भी गैमेटोफाइट जो है स्पोरोफाइट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये भी क्या हो जाएगा आपका Apogamy का एक कारण हो जाएगा, ठीक है। थर्ड कह रहा है प्रकाश कम होना। जब आपकी लाइट कम होगी या सनलाइट कम मिलेगी तब भी ये आपका कारण बन जाएगा किसका? Apogamy का। फोर्थ कह रहा है तापमान अधिक, अगर आपका टेम्परेचर ज्यादा हो गया तब भी आपका Apogamy जो है उस पौधे में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। फोर्थ, किसी सूक्ष्म जीव का संक्रमण हो, जब कोई सूक्ष्म जीव जो है संक्रमण कर ले, ठीक है, तब भी गैमेटोफाइट सीधे कहाँ पहुंच जाएगा आपका स्पोरोफाइट में कन्वर्ट हो जाएगा और Apogamy जो है वहां पर उत्पन्न हो जाएगी। पानी की कमी होना, क्या होना भाई? पानी की कमी भी किसको दर्शाता है? ये भी आपका Apogamy का एक कारण है, ठीक है। तो इस तरह से आपके यहाँ पर पांच से छह जो है कारक हैं, ठीक है, पांच से छह कारक या ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से जो है Apogamy आपकी उत्पन्न हो जाती है। क्या उत्पन्न हो जाता है अभी? Apogamy जो है आपकी यहाँ पर उत्पन्न हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि Apogamy की साइटोलॉजी, ठीक है, Apogamy की साइटोलॉजी के बारे में अगर हम बात करें तो कह रहा है कि टेरिडोफाइट में दो प्रकार की स्थिति पाई जाती है। ये कौन से दो प्रकार है जिन जो स्थिति जो है आपकी टेरिडोफाइट में पाई जाती है, ठीक है। Apogamy की साइटोलॉजी दो प्रकार की स्थिति पाई जाती है। नंबर एक, नंबर एक कौन सी स्थिति है आपकी टेरिडोफाइट में? कह रहा है इस प्रकार के पौधों में ना तो निषेचन होता है, ठीक है, ना तो क्या होगा आपका निषेचन होगा, ठीक है। किसमें? टेरिडोफाइट में दो प्रकार की स्थिति पाई जाती है। नंबर वन क्या है? ऐसे पौधे जिनमें क्या होता है आपका ना तो निषेचन होता है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन नहीं होता है, और कह रहा है ना ही स्पोर का निर्माण होता है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन नहीं होगा और ना ही क्या बनेगा आपका स्पोर बनेगा, ठीक है।
पहली कंडीशन हो गई। कह रहा गैमीटोफाइट पौधों की पत्तियों से बनता है। कहाँ से बनता है? गैमीटोफाइट जो है पौधों की पत्तियों से बनता है तथा स्पोरोफाइट बगैर निषेचन की क्रिया से जो है बनता है, ठीक है। ध्यान रहेगा भाई, गैमीटोफाइट पौधों की पत्तियों से बनता है। किससे बनेगा? पौधों की पत्तियों से गैमीफाइट बन गया, गैमीटोफाइट बन गया। लेकिन स्पोरोफाइट की अगर हम बात करें तो ये बिना निषेचन की क्रिया से बन जाता है। कैसे बन जाता है भाई? बगैर निषेचन की क्रिया से बन जाता है आपका स्पोरोफाइट, ठीक है। ये कंडीशन है आपकी एपोगैमी साइटोलॉजी में हम पढ़ रहे हैं कि इसकी जो है टेरिडोफाइट में दो स्थिति पाई जाती है, ठीक है। तो एक हमने पढ़ लिया है, ठीक है। इसमें हम पढ़ रहे हैं, कह रहे हैं अर्थात गैमीटोफाइट एवं स्पोरोफाइट में समान गुणसूत्रों की संख्या पाई जाती है। गुणसूत्र आपके दोनों में कैसे रहेंगे? समान रहेंगे। किसमें? गैमीटोफाइट में और स्पोरोफाइट में। जैसे ओसमुंडा और रजनिका, क्या है? ओसमुंडा रजनिका, ये आपका क्या है? टेरिडोफाइट है। क्या है आपका? टेरिडोफाइट है, ठीक है। ये एग्जाम्पल है आपका फर्स्ट पॉइंट का, ठीक है। दूसरा सेकंड क्या कह रहा है? कह रहा है इस प्रकार के पौधों में स्पोर मदर सेल आपस में मिल जाती है। क्या होता है? जो स्पोर्स मदर सेल होती हैं वो आपस में एक दूसरे से मिल जाती हैं, ठीक है, अटैच हो जाती हैं तथा टेट्रा क्या बनाती हैं? टेट्राप्लाइड बनाती हैं। क्या बनाती हैं भाई? टेट्राप्लाइड का फॉर्मेशन करती हैं, ठीक है। जो डिप्लॉयड स्पोर का निर्माण करता है, डिप्लॉयड स्पोर का यानी कि गुणित स्पोर का, किसका? डिप्लॉयड मीन क्या होता है आपका? गुणित, जो कि क्या करता है? गुणित स्पोर का निर्माण करता है, ठीक है, या डिप्लॉयड स्पोर का फॉर्मेशन करता है। ये डिप्लॉयड स्पोर अंकुरण के बाद अब ये जर्मिनेट हो जाते हैं, इनका अंकुरण हो जाता है किसका? गुणित जो है स्पोर का, ठीक है, और अंकुरण के बाद डिप्लॉयड गैमेटोफाइट बनाते हैं, ठीक है। यही जो आपके डिप्लॉयड स्पोर थे या आपके गुणित स्पोर थे, ये अंकुरण के बाद या जर्मिनेट होने के बाद क्या बनाते हैं? डिप्लॉयड जो है गैमेटोफाइट बना लेते हैं, जो बगैर निषेचन के डिप्लॉयड स्पोरोफाइट बनाता है। अब ये जो आपका गैमेटोफाइट बन गया है, ठीक है, डिप्लॉयड गैमेटोफाइट बन गया है डिप्लॉयड स्पोर से अंकुरण के बाद। अब ये डिप्लॉयड गैमेटोफाइट क्या करेगा? बिना निषेचन के क्या बना लेगा? डिप्लॉयड स्पोरोफाइट बना लेगा भाई। क्या कर लेगा? डिप्लॉयड स्पोरोफाइट बना लेगा, ठीक है। और कह रहा है बगैर निषेचन के क्या बना लेगा? डिप्लॉयड स्पोरोफाइट। यह एपोगैमी, एपोगैमी टेरिडोफाइट्स में आमतौर पर पाई जाती है। ये जो आपकी एपोगैमी है ये आपकी टेरिडोफाइट में जो है आमतौर पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये तो था आपका एपोगैमी। क्या था आपका? एपोगैमी, ठीक है, एपोगैमी, ठीक। मीन्स जाइगोट का सीधे कहाँ बदलना है? स्पोरोफाइट में बदलना, ठीक है, जाइगोट का स्पोरोफाइट में बदलना, ठीक है। तो ये दो तरह से होता है, जिसको हमने दोनों को एक एक करके पढ़ लिया है, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आपको इस एपोगैमी समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching and share the video. साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर कर।